नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। हमारे जो भी व्यूवर्स, सब्सक्राइबर्स दुनिया में जहां भी हैं, सभी को मकर संक्रांति की ढेरों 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 शुभकामनाएं। आपको बहुत सारे उपाय मैं अपने चैनल पर बताती जा रही हूँ, एक के बाद एक वीडियो अपलोड कर रही हूँ। आप अगर सारे उपाय ना भी कर सकें तो उतने उपाय जरूर करें जितने आप कर सकते हैं। आज के दिन बिना भूले सुबह उठते के साथ सूर्यदेव को प्रणाम करें और ओम शंकरताय नमः इस मंत्र को कम से कम चौदह बार जरूर बोलें। आज के दिन सुबह उठ करके सूर्यदेव के दर्शन करें। आज सुबह उठ करके सूर्यदेव के दर्शन करने से दरिद्रता का नाश हो जाता है। आज के दिन दोस्तों, जहां आपने अनाज स्टोर करके रखा है वहां पर एक घी का दिया जरूर जला दें। इससे इंद्रदेव हमेशा आपके ऊपर प्रसन्न रहेंगे। आज के दिन आप पतंग जरूर उड़ाएं। पतंग इसलिए आपको उड़ाना है क्योंकि पतंग उड़ाते समय आप सूर्यदेव के दर्शन जरूर करेंगे। सूर्यदेव के आप दर्शन करेंगे तो आपके आपके अंदर जो भी दरिद्रता है, जो भी कुख्याति के जो भी चीजें पड़ी हुई हैं, जो राहु केतु के जो ऐसे लक्षण पड़े हैं जो आपको आपको लाइफ में तकलीफ देने वाले हैं, वो तमाम चीजें दूर हो जाती हैं। आपका नाम रोशन होता है। कहते हैं आज के दिन भगवान राम ने पतंग उड़ाई थी और वो पतंग सीधे देवलोक तक गई थी। आज के दिन पतंग के ऊपर अपनी इच्छा लिख करके उसे उड़ाने से आपकी इच्छाएं पूरी होती हैं। यूनिवर्स में आपका पतंग उड़ करके जाता है और आपकी इच्छाओं की पूर्ति करता है, देवलोक तक आपकी आवाज को पहुंचा देता है। तो आज के दिन पतंग जरूर उड़ाएं। अगर नहीं उड़ा सकते हैं तो किसी और की पतंग पर ही अपनी इच्छा लिख दें। और आज के दिन फिर से बता दूं दोस्तों, सूर्यदेव की पूजा करें। सूर्यदेव के जल में लाल चंदन जरूर मिलाएं, हल्दी मिलाएं। सूर्यदेव के जल में तिल और गुड़ थोड़ा सा जरूर मिला दें। सूर्यदेव को पांच बाती का दिया अर्पित करें। दिए में भी थोड़ी सी तिल आज के दिन जरूर डाल दें। स्नान के पानी में थोड़ी सी तिल जरूर जरूर डाल दें ताकि दरिद्रता हमेशा के लिए चली जाए। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को जितना ज्यादा हो सके दोस्तों शेयर कर दें। जय श्री कृष्ण।